Hello students, in this video we'll discuss chapter number 6, Asia, Land, Climate and Natural Vegetation. इस वीडियो में हम एशिया को डिस्कस करेंगे, वहाँ पर लैंड कैसा है, क्लाइमेट कैसा है और natural vegetation कौन से अवेलेबल है। क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में हम लोग? तो इस चैप्टर में हम देखेंगे size, location and extent of Asia. Asia का साइज कितना है, एशिया वर्ल्ड मैप में कहाँ पर लोकेटेड है और उसका विस्तार एक्सटेंट कितना है, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे पॉलिटिकल डिवीजन एशिया के, बहुत सारी कंट्री है एशिया में, उनको हम देखेंगे। Then physiography of Asia, Asia में कहाँ माउंटेन्स है, कहाँ प्लेट्यूज हैं, कहाँ प्लेन्स है, वो सब। देन क्लाइमेटिक टाइप, क्लाइमेट कैसा है, natural vegetation कौन से हैं, वाइल्ड लाइफ कौन सी अवेलेबल है, natural vegetation प्लांट ट्रीज और वाइल्ड लाइफ एनिमल्स, ठीक है बात। चलो अब एशिया महान संस्कृतियों का कॉन्टिनेंट है, ठीक हुई बात। Asia is the continent of great cultures, एक ऐसा प्रायद्वीप है जहाँ पर महान संस्कृतियाँ रही हैं और रह भी रही हैं, ठीक हुई बात। Asia is a continent of great cultures, great culture यहीं फ्लरिश की हैं। वर्ल्ड की जो फोर ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है उसमें से तीन तो अकेले हमारे इंडिया में ही हैं। इंडस वैली सिविलाइजेशन जो हमारे इंडिया और पाकिस्तान में है, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन, चाइनीज सिविलाइजेशन ये यहीं पर फ्लरिश की। सिर्फ एक ही सिविलाइजेशन जिसे हम नाइल वैली सिविलाइजेशन या इजिप्शियन सिविलाइजेशन कहते हैं, वो कहाँ पर हुई बच्चा? अफ्रीका में। ये फोर ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है, कौन सी? Egyptian civilization, Mesopotamian civilization, Chinese and Indus valley, जिसमें से कि तीन हमारे इंडिया में ही, हमारे सॉरी एशिया में ही है, इंडस, मेसोपोटामियन एंड चाइनीज, ठीक है बात। जितने भी वर्ल्ड में रिलीजन हुए वो सब ही यहीं पर ओरिजिनेट होते हैं, कहाँ पर? एशिया में। वर्ल्ड के सारे मेजर रिलीजन यहीं ओरिजिनेट हुए हैं, ठीक है बात। चलो अगर बेटा हम जोग्राफिकली भी एशिया को देखें, इकोनॉमिकली भी देखें या सोशियो कल्चरली भी देखें, तो ये लैंड है रिमार्केबल कॉन्ट्रास्ट का। एशिया अपने आप में इतना बड़ा है कि आपको एशिया के दो कॉर्नर्स पे डिफरेंट geography मिल सकती है। कुछ जो कंट्रीज़ हैं वो इकोनॉमिकली बहुत रिच हैं, कुछ पुअर हैं, कहीं का जो कल्चर है, सोसाइटी है, वो दूसरी जगह से बिल्कुल अलग है। एशिया एक कॉन्टिनेंट है पर सोशल कल्चरल डाइवर्सिटी आपको इतनी देखने को मिलेगी, इसलिए कहते हैं इसे land of remarkable contrast. Let us now examine why Asia is called land of extreme. Asia को लैंड ऑफ एक्सट्रीम क्यों कहते हैं, अभी हम देखेंगे। जो हाईएस्ट पॉइंट है अर्थ का जो है माउंट एवरेस्ट, जिसकी हाइट है 8850 metres above sea level, mean sea level से ये 8850 मीटर्स अबव है, नेपाल में सिचुएटेड है। वहीं पर जो डेड सी है, जो लोएस्ट एक्सपोज्ड पॉइंट है, वो सी लेवल के 424 मीटर बिलो है, नीचे है, ठीक है बात। तो एशिया में ही माउंट एवरेस्ट है, एशिया में ही डेड सी है, एक हाईएस्ट पॉइंट है, दूसरा लोएस्ट एक्सपोज पॉइंट है। ठीक कोई बात, दोनों कहाँ पर एशिया में। फिर हम बात करें ओम्याकॉन जो कि रशिया में है, वो कोल्डेस्ट इनहेबिटेड प्लेस है, सबसे ठंडा प्लेस जहाँ पर लोग मिलेंगे, टेम्परेचर होता है वहाँ पर minus sixty seven point seven. वहीं पर अहवाज ईरान का और तीरज़वी इसराइल का, यहाँ पर टेम्परेचर होता है 54 डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक हुई बात, ये वर्ल्ड का हाईएस्ट टेम्परेचर है, सिर्फ एशिया का नहीं पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर 54 कहाँ पर रिकॉर्ड किया जाता है? अहवाज जो कि ईरान में है और तीरथ ज़वी जो इसराइल में है। ठीक हुई बात, दोनों ही कहाँ पर है? एशिया में। Coldest inhabited place minus sixty seven point seven degree temperature जहाँ का है ओमियाकॉन, वो भी एशिया में ही है। अहवाज ईरान का वो भी एशिया में ही है। तीरथ ज़वी इसराइल वो भी एशिया में ही है। ठीक है बात, have recorded some of the highest temperature in the world. The Lut desert in Iran is considered the hottest place on earth. जो लुट डेजर्ट है ईरान का, वो हॉटेस्ट प्लेस है अर्थ का। समझ में आ रही है बात? चलो अब थर्ड कंपैरिजन किसको एक्सट्रीम क्यों बोलते हैं? मौसिनराम जो हमारे इंडिया के मेघालय में है, ठीक है बात, इंडिया में एक स्टेट है जिसका नाम है मेघालय, मेघालय में है मौसिनराम। ये वेटेस्ट प्लेस है अर्थ का, world highest rain receiving area, दुनिया की सबसे ज़्यादा बारिश नहीं होती। वहीं पर Arabia, Thar, Gobi receives scanty rainfall, ये डेजर्ट हैं जहाँ पर सबसे कम रेनफॉल होती है, बहुत कम रेनफॉल होती है। कहाँ पर? अरेबिया, थार और गोबी, ये भी एशिया में है, मौसिनराम भी एशिया में जो सबसे ज़्यादा बारिश होती है। चलो, The Great River Valley of Asia are the most densely populated region of the world. जो रिवर वैलीज हैं एशिया की, वो वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड, डेंसली पॉपुलेटेड वैलीज हैं। वहीं पर जो नदर्न रशिया है, मंगोलिया है, वहाँ पर पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत कम है, बहुत नहीं बहुत ही कम है। नाउ साइज एंड एक्सटेंट, चलो आप सबको पता है कि वर्ल्ड में सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। कौन कौन से हैं बच्चा वो? North America, South America, Africa, Europe, Asia और ऑस्ट्रेलिया एंड एंटार्क्टिका। कौन सा? एंटार्क्टिका। ठीक हुई बात। North America, South America, Africa, Europe, Australia and Asia. अब इन सब में सबसे बड़ा आपको एशिया दिख ही रहा होगा, ठीक हुई ना बात। इसीलिए कहा गया है कि Asia is the largest of the seven continent. Seven continents में सबसे बड़ा है एशिया। ठीक है बात। It occupies one third of world's total land area. इतना बड़ा लैंड एरिया जब इसके पास है तो क्या कहा जा रहा है कि वन थर्ड लैंड एरिया इसी के पास अवेलेबल है। वन थर्ड बोले तो thirty three point three percent area किसके पास है? एशिया के पास है, पूरे वर्ल्ड का। Then it also has nearly sixty percent of world population. और वर्ल्ड की सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन भी एशिया के पास ही है। जैसे चाइना, इंडिया, ये तो टू मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्रीज है वर्ल्ड की, वो एशिया में ही है।
चलो अब एशिया के एक्सटेंट को हम देखेंगे। एशिया का जो एक्सटेंट है वो चालू होता है टेन डिग्री साउथ से। यहाँ पर ये टेन डिग्री साउथ से स्टार्ट हो रहा है और ख़त्म हो रहा है एटी डिग्री नॉर्थ में। ठीक है बात। अब ईस्ट वेस्ट देखेंगे तो ईस्ट में ये ट्वेंटी फाइव डिग्री ईस्ट से स्टार्ट हो रहा है और ख़त्म हो रहा है वन सेवेंटी वेस्ट में। इतना ज़्यादा लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है। ये लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है जो टेन डिग्री साउथ से स्टार्ट होकर एटी डिग्री नॉर्थ पे ख़त्म हो रही है और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट इसकी ट्वेंटी फाइव ईस्ट से वन सेवेंटी वेस्ट तक है। ठीक है बात, ten to eighty, twenty five to one seventy. अब यहाँ पे देखने से ही पता चल रहा होगा कि अगर यहाँ से ये ज़ीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन जाती है, ये इस, इस तरफ को हम बोलते हैं ईस्टर्न हेमिस्फीयर और इस तरफ हम बोलते हैं वेस्टर्न हेमिस्फीयर। ठीक है बात, ये होता है सदर्न हेमिस्फीयर और ये होता है नदर्न हेमिस्फीयर। तो इस तरीके से अगर हम बात करें तो मैक्सिमम पार्ट जो है एशिया का वो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है और मैक्सिमम पार्ट नदर्न हेमिस्फीयर में। सदर्न हेमिस्फीयर में बहुत थोड़ा सा और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में भी बहुत थोड़ा सा ही है। ठीक है बात, चलो। Thus, greater part of continent lies in northern and eastern hemisphere. Northern hemisphere और ईस्टर्न हेमिस्फीयर में है। ठीक है बात। Asia and Europe together form one continuous landmass is called Eurasia. Asia और यूरोप बेटा कंटिन्यूस लैंडमास बनाते हैं। देखो <clears throat> दिख रहा है ना तुम्हें कंटिन्यूस लैंडमास। अगर मैं बात करूँ नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका यहाँ से अलग हो जा रही है, यहाँ पर इस्थमस ऑफ पनामा है, बात अलग है। फिर नॉर्थ अमेरिका अफ्रीका से अलग है, यूरोप और अफ्रीका के बीच में एक वाटर बॉडी है, मेडिटेरेनियन सी है, पर यहाँ पर एज सच मेजर कुछ नहीं है। तो एक कंटिन्यूस लैंडमास बनाते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, यूरेशिया। ठीक है बात। अब हम लोकेशन की बात करेंगे। Asia is bordered by ocean on three side. Three side से ओशन इसको बॉर्डर करता है। नॉर्थ में आर्कटिक ओशन है, साउथ में इंडियन ओशन है। Eastern coast is bound by Pacific Ocean and in west Asia is separated from Europe by Ural mountain, Caspian Sea, Caucasus mountain and Black Sea. चलो अब देखते हैं यहाँ पर, ये देखो यहाँ पर इंडियन ओशन है, यहाँ पर आर्कटिक ओशन है, यहाँ पर पैसिफिक ओशन है। अब यहाँ की अगर मैं बात करूँ तो ये कंटिन्यूअस, ये कभी यूराल माउंटेन, कभी कॉकेसस माउंटेन, कभी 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 कैस्पियन सी, कभी ब्लैक सी, इससे अलग होता है। In the south west it is linked with Africa. South west में ये अफ्रीका से लिंक है थ्रू सिनाई पेनिनसुला। ठीक है बात। जो नैरो बेरिंग स्ट्रेट है Asia, separate Asia from North America.
यहाँ पर मिलेगा आपको सिनाई पेनिनसुला, ठीक है बात। अब हम बात करते हैं किसकी, हम्म, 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 बेरिंग स्ट्रेट की। तो जो नैरो बेरिंग स्ट्रेट है वो एशिया को सेपरेट करता है नॉर्थ अमेरिका से, ठीक है। In the extreme north east, extreme north east में नॉर्थ अमेरिका को सेपरेट करता है एशिया से बेरिंग स्ट्रेट। तो देखो बेटा, ये है रशिया, ठीक है, और ये है यूएसए। और <clears throat> अब हम हमारे जैसे यहाँ पर इंडिया, इंडिया से एक्सट्रीम यहाँ पर आ गए हैं ना, तो यहाँ पर देखो ये है रशिया, ये है यूएस, और इन दोनों के बीच में है बेरिंग स्ट्रेट, ठीक है। बेरिंग स्ट्रेट ध्यान रहेगी ना तुम लोगों को। चलो, क्या समझ में आ रही है क्या बोल रही हूँ मैं? ये रशिया रहा, हम इंडिया से एक्सट्रीम यहाँ गए रशिया, और यहाँ पर ये यूएस, ठीक है, और ये है बेरिंग स्ट्रेट। तो बेरिंग स्ट्रेट नॉर्थ अमेरिका से अलग करता है, ये नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट है पूरा, ये कौन क्या है, नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट। तो नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट और एशिया को अलग करता है कौन, बेरिंग स्ट्रेट। अब आपको ये सब मैप में दिखाना है, ठीक है बात। यूराल माउंटेन भी, कैस्पियन सी भी, Caucasus mountain, Black Sea, Bering Strait, Sinai Peninsula, Sinai Peninsula और बेरिंग स्ट्रेट मैंने बता दी, ये भी बता देती हूँ एक मिनट आपको। तो देखो बेटा, ये है एशिया और ये है यूरोप, तो ये बीच में रहा यूराल माउंटेन, दिख गया होगा आपको। फिर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो ये रही कैस्पियन सी, ये रहे ककास, ककासस माउंटेन, और ये रही आपकी ब्लैक सी, ठीक है बात। फिर ये यहाँ पर एशिया है, ये रही मेडिटेरेनियन सी, ये black Caucasus mountains, Ural mountain, ठीक है। फिर से देखो, ये रहे यूराल, यूराल के बाद ये ककासस, ये कैस्पियन सी, और, और, और भी है क्या, बस इतना ही है, ठीक है। मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया है ना, यूराल माउंटेन भी दिखाया, कैस्पियन सी, ककासस भी सिखाया, शायद ब्लैक सी नहीं दिखाई, तो वो एक बार देख लेना आप लोग। चलो पॉलिटिकल डिविजन्स की बात करें तो जो कंट्रीज हैं एशिया में, range in size from tiny tiny Maldives and Singapore to Russia, China and India. Tiny Maldives, Singapore, बहुत छोटी छोटी कंट्रीज हैं मालदीव्स एंड सिंगापुर, वो भी हैं यहाँ पर, और रशिया, चाइना और इंडिया जैसी बड़ी कंट्री भी हैं। Some of the largest countries in the world, Russia is the largest country in the world, है ना। तो लार्जेस्ट कंट्रीज भी हैं, कुछ टाइनी कंट्रीज भी हैं जैसे मालदीव्स एंड सिंगापुर। अब यहीं पर देखो तुम रशिया का साइज देखो, ओह माय गॉड, चाइना का साइज देखो, फिर हमारे इंडिया का भी साइज देख ही लो, सऊदी अरेबिया भी काफ़ी बड़ा है, फिर यहाँ पर कजाकिस्तान ही लिखा है ना, कजाकिस्तान बड़ा है, मंगोलिया भी बड़ा है। तो बहुत बड़ी बड़ी कंट्रीज़ भी हैं और छोटी छोटी कंट्रीज़ भी हैं। Asian countries and their capital, Afghanistan Kabul, Armenia Yerevan Yerevan, Azerbaijan Baku, Bahrain Manama, Bangladesh Dhaka, Bhutan Thimphu, Brunei Bandar Seri Begawan. बेटा इसको एक्चुअल में कैसे पढ़ते हैं? देखो ऐसे पढ़ते हैं, बंदर सेरी बेगवान। ठीक है, तो क्या है ये? बंदर सेरी बेगवान। किसकी है? ब्रुनाई की कैपिटल है बंदर सेरी बेगवान। ठीक है बात, चलो बंदर सेरी बेगवान। कंबोडिया की कैपिटल है फ्नोम फेन, कई जगह नोम फेन भी कहते हैं इसको, फ्नोम फेन। ठीक है बात, नोम फेन। चाइना की है बीजिंग, सिप्रस की है निकोशिया, जॉर्जिया की है तिब्लिसी। ठीक है बात, तो जॉर्जिया की कैपिटल है Tbilisi, Cyprus Nicosia, China Beijing, Cambodia Phnom Penh. याद रखना। इंडिया का तो सबको पता ही होगा बेटा, न्यू दिल्ली। चलो इंडोनेशिया जाकर्ता, इंडोनेशिया की क्या है? Jakarta. Iran Tehran, Iraq Baghdad, Israel Jerusalem, Japan Tokyo, Jordan Amman, Jordan Amman. Jordan की क्या है बेटा? Amman. Kazakhstan Astana, Kuwait Kuwait City, Kuwait की क्या है? Kuwait city. Kyrgyzstan की कैपिटल है बिश्केक। ठीक है बात, अब लाओस की बात करेंगे तो लाओस की कैपिटल है Vientiane, Laos Vientiane, Lebanon Beirut, Malaysia Kuala Lumpur, Maldives में मा मेल मत पढ़ना बेटा इसको, मेल ये माले है। ठीक है बात, माले, मेल नहीं पढ़ना है इसको। चलो मंगोलिया उलान बतूर, म्यांमार, म्यांमार की कैपिटल है नैपिडा। ठीक है, Myanmar Naypyidaw. Mongolia Ulan Bator, Maldives mail नहीं पढ़ना इसको, माले। ठीक है, मलेशिया कुआलालंपुर, लेबनान बैरूत। ठीक है बात, चलो Nepal Kathmandu, North Korea Pyongyang, Oman Muscat, Pakistan Islamabad, Palestine Ramallah. अब फिलीपींस, फिलीपींस की है मनीला। यहाँ पर होते हैं कॉन्टेस्ट, किसके लिए? ब्यूटी कॉन्टेस्ट है ना। चलो कतार की दोहा है, रशिया की Moscow, Saudi Arabia Riyadh, Singapore Singapore, South Korea Seoul, Sri Lanka Colombo. Syria की कैपिटल है, एक मिनट, सीरिया की कैपिटल है डमास्कस, ताइवान की ताइपी, तजाकिस्तान दुशानबे, थाईलैंड की सबसे इजी कैपिटल है Bangkok. Timor Leste Dili, Turkey Ankara. Ankara तो बहुत सारे वीडियो गेम्स में भी देखने को मिलता है ना तुम लोगों को। Capital of Turkmenistan Ashgabat, United Arab Emirates Abu Dhabi, Uzbekistan Tashkent. ये वही ताशकंद है जहाँ पर हमारे prime minister, former prime minister Lal Bahadur Shastri की डेथ हुई थी। ताशकंद फाइल एक मूवी भी बनी है ना, देखो ज़रूर, अच्छी है। वियतनाम हनोई, येमेन साना। चलो अब अगर हम बात करें कि जो कंट्रीज़ हैं एशिया की, क्या हम उन्हें किसी तरीके से डिवाइड कर सकते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में, तो हाँ हम कर सकते हैं बेस्ड ऑन their location. अगर हम ईस्ट एशिया की कंट्रीज़ की बात करें तो Japan, North Korea, South Korea, Taiwan, China, Mongolia, ये ईस्ट एशियन हो जाएंगी। नॉर्थ एशिया की बात करें तो the Asian part of Russia, then Russia का वो पार्ट जो एशिया में है। सेंट्रल एशिया की बात करें तो Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, ये सेंट्रल एशिया। ठीक है बात। अब हम बात करते हैं साउथ ईस्ट एशिया की। तो साउथ ईस्ट एशिया में Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei, Timor Leste, Philippines. South Central Asia में आएगा, साउथ सेंट्रल एशिया में आता है India, India, Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Maldives. West Asia में आएगा Iran, Iraq, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Bahrain, United Arab Emirates, Oman, Yemen, Jordan, Israel, Palestine, Lebanon, Syria, Turkey, Cyprus, Armenia, Georgia, Azerbaijan. मुझे ऐसा लगता है कि इन कंट्रीज़ में इनके नाम नहीं आए ना, आए थे क्या सबके? आए होंगे कुछ कंट्रीज़ मुझे ऐसी लग रही है जिनके नाम नहीं आए। चलो ठीक है, चलो अब हम चेक पॉइंट देखेंगे। Which of the following civilization did not flourish in Asia, तो वो है इजिप्शियन सिविलाइजेशन। ये कहाँ पर जन्मी? अफ्रीका कॉन्टिनेंट में। बाकी Indus valley, Mesopotamian, Chinese, Asian civilization है। ठीक है बात। चलो, dash is the lowest exposed point, तो वो है Dead Sea. Then Asia occupies world's total land area one third. ठीक है, Asia is linked with Africa through Sinai Peninsula. Then Bering Strait separate Asia from Australia, बिल्कुल फॉल्स है, यहाँ पर आना चाहिए नॉर्थ अमेरिका। ठीक है बात। चलो Now physiography, Asia can be divided into five major physical division. Asia को फाइव मेजर फिजिकल डिवीजन में हम बांट सकते हैं, वो है northern lowland, central mountain, southern plateau, great river valley and island groups. ठीक है बात। अब हम लोग पहले पढ़ेंगे नॉर्दर्न लोलैंड्स। अब लोग देखेंगे नदर्न लोलैंड्स। जो नदर्न लोलैंड्स हैं वो एक्सटेंसिव लोलैंड्स हैं जो एशिया के नॉर्थ में हैं, ठीक है, bordering Arctic Ocean, Arctic Ocean तक हैं। जो नॉर्थ पार्ट है ये लो लैंड का, जितनी भी ये लो लैंड है इनका जो नॉर्थ वाला पार्ट है बेटा उसको साइबेरियन प्लेन कहते हैं। Extending from Ural mountain in the west, west में यूराल माउंटेन से ये ईस्ट में बेरिंग स्ट्रेट तक है। ये ग्रेट कंटिन्यूस प्लेन है वर्ल्ड के। अगर बात पूछा जाए कि वर्ल्ड के सबसे ज़्यादा कंटिन्यूस प्लेन कहाँ पर अवेलेबल हैं तो वो यही है, नदर्न लो लैंड ही है। जो नॉर्थ में इन्हें हम कहते हैं साइबेरियन प्लेन, ये यूराल माउंटेन से स्टार्ट होकर बेरिंग स्ट्रेट तक जाते हैं। यहाँ पर यूराल माउंटेन से स्टार्ट होंगे और कहाँ पर ख़त्म होंगे, बेरिंग सी पर, ठीक है, बेरिंग सी पर ख़त्म हो जाएंगे, not bearing straight. इसे ग्रेटेस्ट कंटिन्यूस प्लेन कहा जाता है वर्ल्ड का। जो साइबे जो साइबेरियन प्लेन है बच्चा, उसको तीन मेजर रिवर ड्रेन करती है, ओब, येनिसे एंड दीना। और इनकी ट्रिब्यूटरीज, एक मेन रिवर होती है उसको जो छोटी छोटी रिवर पानी देती हैं उन्हें कहते हैं ट्रिब्यूटरीज। ठीक, ठीक हुई बात। ये जो रिवर्स होती हैं ये नॉर्थवर्ड फ्लो करती हैं और आर्कटिक ओशन में मिल जाती हैं। ये जैसे यहाँ से ओरिजिनेट हो रही हैं तो नॉर्थ में जाएंगे और आर्कटिक ओशन में मिल जाएंगे। जब ठंडियों की बात आती है बच्चा, तो जो लोअर कोर्स होता है रिवर का वो तो जम जाता है, ठीक है बात। तो जो ऊपर वाला जो अपर कोर्स होगा उसको ब्लॉक कर लिया जाएगा, है ना, और जो पानी होगा अब वो प्लेन्स में आ जाएगा, पूरे प्लेन में पानी भर जाएगा। प्लेन में पानी आना मतलब मार्चेस फॉर्म हो जाएंगे, स्वैम्प्स फॉर्म हो जाएंगे। अब अगर हम बात करें साउथ की, तो जो साइबेरियन प्लेन के साउथ वाला पार्ट है वो लो लैंड है जिसको अराल सी सराउंड करती है। ये जो प्लेन है इसे ट्यूरेन प्लेन कहते हैं। इसमें दो मेन रिवर हैं, एमुदारिया, अमुदारिया और सिरदारिया। एमुदारिया, सिरदारिया, ठीक है, which flow into the Aral Sea. Amu Darya, इसको ऐसे लिखते हैं, अमू दरिया और सिरदरिया, ठीक है बात। अब वो इंग्लिश में आपको जैसे भी पढ़ना हो पर वो उसका प्रोनाउंसिएशन यही है, अमू दरिया और ये सिरदरिया। ये अराल सी में जाके मिल जाती हैं। Thus is an area of inland drainage, इसीलिए ये इनलैंड ड्रेनेज का एक एरिया बन जाता है। अब सेंट्रल माउंटेन्स की अगर हम बात करें, now central mountains to the south of northern lowland, northern lowland के साउथ में आपको यंग फोल्ड माउंटेन सिस्टम मिलेगा जिसे हम सेंट्रल माउंटेन्स कहते हैं। Almost all mountain ranges of Asia radiate from one nodal point in the centre.
एशिया की ऑलमोस्ट जितनी भी माउंटेन रेंजेस हैं उनका एक नोडल पॉइंट है और वो नोडल पॉइंट है Pamir knot, which, uh, from which chains of mountain ranges run in all direction. ये पामीर नॉट रहा और इस पामीर नॉट से बहुत सारे डायरेक्शन में आपको माउंटेन रेंजेस जाती हुई दिखेंगी। ठीक हुई बात। चलो, तो Pamir knot from which chains of mountains runs in all directions. Two mountain ranges हैं पामीर नॉट के वेस्ट में, वो है हिंदू कुश और Sulaiman. Hindu Kush range extend westward and continuous along the Caspian Sea. Hindu Kush जो रेंज है वो वेस्टवर्ड आके जाके किसके साथ, अम, अ, कंटिन्यू करेगी? कैस्पियन सी के पास, है ना, एज द एल्ब्रूज माउंटेन, और वहाँ उसे क्या कहेंगे? एल्ब्रूज माउंटेन। ठीक है बात। जो सुलेमान रेंज है वो फर्स्ट, अ, किसकी तरह रन करती है? किरथर रेंज की तरह, और बाद में वो जैगरूस माउंटेन बन जाती है। एक एल्ब्रूज बन जाती है, दूसरी जैगरूस। चलो, हिंदू कुश रेंज एक्सटेंड करती है वेस्टवर्ड और continuous along the Caspian Sea as Elbrus mountain. Caspian Sea के पास जो हिंदू कुश का जो वेस्टवर्ड एक्सटेंशन मिलेगा उसे एल्ब्रूज कहेंगे। ठीक है, Sulaiman range runs first as the Kirthar range और बाद में वो जैगरूज बन जाती है। जो एल्ब्रूज और जैगरूज हैं कन्वर्ज एट आर्मेनियन नॉट, और आर्मेनियन नॉट में एल्ब्रूज और जैगरूज दोनों मिल जाती हैं। From here they diverge westward, और वहाँ से वो वेस्टवर्ड डाइवर्ज होके पॉन्टिक माउंटेन पे पहुँचती है। ठीक है बात। And Taurus mountain, to Taurus mountain respective. फिर से बेटा जो हिंदू कुश है वो आगे जाके क्या बनती है? एल्ब्रूज। जो सुलेमान है वो आगे जाके क्या बनती है? जैगरूज। पहले किरथर की तरह चलेगी फिर आगे जैगरूज बन जाएगी। एल्ब्रूज और जैगरूज जहाँ मिलती हैं उसे आर्मेनियन नॉट कहते हैं। यहाँ से वेस्टवर्ड डाउन वेस्टवर्ड चली जाएँगी, डाइवर्ज हो जाएँगी पॉन्टिक माउंटेन और टॉरस माउंटेन में। जैसे ये आर्मेनियन नॉट बनी, आर्मेनियन नॉट से फिर ये पॉन्टिक और टॉरस माउंटेन बन जाती है। तो बेटा पहले हम जो पढ़ चुके हैं ये नदर्न लो लैंड है, इसके बाद हम ये माउंटेन्स पढ़ चुके हैं, इसके बाद हम ये प्लेट्यूज पढ़ेंगे, सदर्न प्लेट्यूज, रिवर वैलीज हम देखेंगे और उसके बाद हम लोग देखेंगे हाईलैंड ग्रुप्स। ठीक है बात। चलो अब टू इंटर मॉनिटन प्लेट्यूज भी मिलेंगे आपको इस रीजन में। जो प्लेट्यू है ईरान का वो एल्ब्रूज और जैगरूज के बीच में है। प्लेट्यू ऑफ एनाटोलिया पॉन्टिक और टॉरस माउंटेन के बीच में। तो यहाँ से वन मार्क क्वेश्चन बन सकता है कि which, uh, plateau we have in between Elbrus and Zagros. तो आपको पता होना चाहिए कि plateau of Iran, which mountain we have in between Pontic and Taurus, तो प्लेट्यू ऑफ एनाटोलिया। चलो अगर हम ईस्ट में जाए तो जो पामीर नॉट है वो फाइव माउंटेन रेंजेस में डिवाइडेड है, हिमालय, काराकोरम, कुनलुन, अल्तियान ताग, शियान शैन, तियान शन, टियान शन। ठीक है, जो हिमालय है वो south eastward into north, The Himalaya run south eastward into North India. South eastward होते हुए वो नॉर्दर्न इंडिया में पहुँचता है, नेपाल में पहुँचता है। ये हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस हैं वर्ल्ड के। Mount Everest is the world highest peak, ये हाईएस्ट माउंटेन रेंजेस भी हैं और वर्ल्ड की जो हाईएस्ट पीक माउंट एवरेस्ट है वो यहीं पर है। फर्दर ईस्ट में अगर हम जाएँ तो हिमालय बैंड हो जाता है और म्यांमार में इसे आराकान योमा के नाम से जाना जाता है। फिर जो काराकोरम रेंज है वो हिमालय के नॉर्थ में मिलेगी, माउंट के टू जिसकी हाइट है eight six one one metre. ये इसे गॉडविन ऑस्टिन भी कहते हैं, के टू। के टू को ही क्या बोलते हैं? गॉडविन ऑस्टिन। ये काराकोरम रेंज में है, ये वर्ल्ड की सेकेंड हाईएस्ट पीक है, तो वर्ल्ड की फर्स्ट हाईएस्ट पीक होती है माउंट एवरेस्ट और सेकेंड होती है गॉडविन ऑस्टिन के टू, वो भी इसी रेंज में मिलेगी। फिर कुनलून माउंटेन की अगर हम बात करें तो ये ईस्टवर्ड रन करते हैं from Pamir Knot and extend into China, और कहाँ चले जाते हैं? चाइना। तो कुनलून चले ईस्टवर्ड फ्रॉम पामीर not, Pamir not से ईस्ट चले और चाइना पहुँच गए। अल्तियन तक नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में चले और ये भी चाइना पहुँच गए। तियान शान, तियान शैन क्या है वो एक बार गूगल पे देख लेना। ये नॉर्थ मोस्ट रेंज है, branching out the Pamir Knot extend into north eastward into China, ये भी चाइना जाती है। कुनलून, अल्तियान, तियान शैन ये सब चाइना जा रही है। दूसरे इंपॉर्टेंट रेंज में अल्ताई, खिंगैन, येवलोनवे, येवलोनोवे और स्टानोवे, ये दूसरी माउंटेन रेंजेस हैं, ये भी इन्हीं का पार्ट है। इस रीजन में भी आपको इंटर माउंटेन प्लेट्यू मिलेंगे, प्लेट्यू ऑफ तिब्बत जो कुनलुन नॉर्थ में और हिमालय साउथ में, मतलब कुनलुन यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर हिमालय मिलेगा, इसके बीच में आपको तिब्बत मिलेगा। ये हाईएस्ट प्लेट्यू है वर्ल्ड का, इसलिए इसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं। यहाँ से भी वन मार्क क्वेश्चन बन सकता है, which plateau is called roof of the world, तो वो है प्लेट्यू ऑफ तिब्बत। uh, ये किस किस के बीच में है? तो ये कुनलुन और हिमालय के बीच में, नॉर्थ में कुनलुन है, साउथ में Himalaya. North lie the plateau of Mongolia which is enclosed by mountain on all sides. जो बेटा प्लेट्यू है मंगोलिया का, उसको भी चारों तरफ से माउंटेन्स ने घेर रखा है। गोबी डेजर्ट है just south of this plateau, इस प्लेट्यू के बिल्कुल साउथ में तुम्हें गोबी डेजर्ट मिलेगा। तो बड़े डिप्रेशंस मिलेंगे, टेरिम बेसिन और जायदम बेसिन, ये भी लोकेटेड है यहाँ पर, enclose between the mountain, mountain के बीच में है। टकला मकान डेजर्ट जो चाइना में है वो लोकेटेड है टेरिम बेसिन में।
चलो अब हम चेक पॉइंट पढ़ते हैं। ट्यूरेन प्लेन को अमू दरिया और सिर दरिया ड्रेन करती हैं। Which of the plateau is not intermountain तो हमने तिब्बत भी देख लिया, एनाटोलिया देखा, ईरान देखा, तो वो है अरेबिया। चलो तो आंसर है plateau of Arabia. Then the greatest continuous plains in the world, तो इसका आंसर है Siberian plain. Siberian plain greatest continuous plain है वर्ल्ड के। Chains of mountain ranges run in all direction from Pamir Knot. ठीक है बात, चलो पामीर नॉट आएगा, ठीक से लिख देती हूँ एक बार देखो। Then Mount K2 is the second highest peak of the world. Uh, is in the Himalayan range? No, ये हिमालयन रेंज में नहीं है, ये काराकोरम में है। ठीक है, किसमें बेटा? काराकोरम में है। Now the southern plateaus located to the south of central mountain. Central mountain के भी साउथ में सबसे पहले हमने प्लेन्स पढ़े, ठीक है बात, लो लैंड पढ़ा मतलब, फिर हमने पढ़े माउंटेन्स, अब हम पढ़ रहे हैं प्लेट्यूज। ठीक है बात, चलो तो located to the south of central mountain, central mountain के साउथ में है थ्री वास्ट प्लेट्यूज जो कि ओल्ड हैं, स्टेबल ब्लॉक्स हैं जो हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक से बने हुए हैं, ओल्ड स्टेबल ब्लॉक्स हैं जो हार्ड क्रिस्टलाइन रॉक से बने हुए हैं। Plateau of Arabia rises steeply along the Red Sea coast, Red Sea coast से थोड़ा सा उठा हुआ है। स्लोप्स ईस्टवर्ड, ईस्टवर्ड इसका स्लोप है टुवर्ड्स द पर्शियन गल्फ। ये एक ड्राई डेजर्ट है, तो पर जो प्लेट्यू ऑफ अरेबिया है ये एक ड्राई डेजर्ट है, इसका जो स्लोप है वो ईस्टवर्ड है, किसकी तरफ है? पर्शियन गल्फ की तरफ है, और ये रेड सी की कोस्ट से थोड़ा सा राइज है, ऊपर की तरफ है, उठा हुआ, जैसे ये रेड सी रही ये उठा हुआ है। चलो अब हम बात करें प्लेट्यू ऑफ पेनिनसुलर इंडिया का। इसकी स्टीप एजेस हैं along the Arabian Sea coast and gentle slopes towards the Bay of Bengal. ठीक है, चलो अब देखते हैं इसकी स्टीप एजेस हैं अरेबियन सी की तरफ और जेंटल स्लोप है किसकी तरफ? बे ऑफ बंगाल। अ, ये जैसे इंडिया का ये वाला पार्ट है ना बेटा, इसकी बात हम करें तो यहाँ से ये थोड़ा सा ऊंचा और यहाँ जाके इसका ढाल है, स्लोप है। तभी तो बहुत सारे रिवर्स जो हैं वो ड्रेन करती हैं हमारी बे ऑफ बंगाल में। बे ऑफ बंगाल की तरफ थोड़ा सा ढाल है। It is traversed by many rivers जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, ये सब का ओरिजिन यहाँ होता है और ये फ्लो करती हैं इस साइड में। Plateau of Shan in Myanmar and plateau of Yunnan in China, ये भी सेम प्लेट्यू के पार्ट है। इनका जो स्टीप है वो, उम, वेस्टर्न स्लोप्स की तरफ है और ये सालवीन, मेकोंग और साइकियांग रिवर में ड्रेन करती हैं यहाँ की।
इकॉनमी, पूरी इकॉनमी रिवर्स पे बेस्ड है। चलो, तो जो प्लेट्यू है शान का म्यांमार में, प्लेट्यू ऑफ यूनान है चाइना में, और are parts of same plateau. ये जो प्लेट्यू है इनका स्टीप वेस्टवर्ड स्लोप है and is drained by Salween, Mekong और साइकांग रिवर। यहाँ पर अगर ये रिवर ना हो तो बहुत प्रॉब्लम होगी बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट रोल है सारे रिवर्स का। Students, I'm ending this video here only. If you have any doubt, any problem, do write in comment section. We'll start part 2 with Great River Valleys.